तो हाय दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे एक remote control police car. तो कुछ इस तरीके की कार है। उससे पहले हम बता दें कि हमारे चैनल पर जो है दो सौ सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं, तो उसी के उपलक्ष्य में हम इसको आज अनबॉक्स करेंगे। तो चलिए इसको हम अनबॉक्स करते हैं। तो ये जो हमारी कार है ये पुलिस वाली कार है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की है। रोड मास्टर इसका नाम है और यहाँ पर भी रोड मास्टर लिखे हुए। और तीन साल के ऊपर के जितने बच्चे उन सब के लिए हमारी कार, ये जो कार है वो है। उसका रेशियो आप यहाँ पर देख सकते हैं वन रेशियो एटीन की हमारी ये कार है। और ये हमारी कार जो है वो पुलिस वाली कार है, एकदम ख़तरनाक सी। और प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस की अगर आप इसको अमेज़ोन से लेंगे तो तीन सौ नहीं, अमेज़ोन से लेंगे तो चार सौ रुपये की, अगर ऑफलाइन मार्केट में लेंगे तो तीन सौ रुपये के आसपास में आपको मिलने वाली है। और यहाँ पर इसका देखिए रिमोट कंट्रोल कुछ इस तरीके का है। और यहाँ पर बैटरी कितनी लगानी है कार में, तीन बैटरी इधर लगेगी, दो बैटरी इसमें लगेगी। तो चलिए इसको हम डब्बे से बाहर निकालते हैं। तो इसको मैंने अनबॉक्स पहले ही कर लिया है, तब इसका जो डब्बा उब्बा एकदम घायल हो चुका है। इसको हम निकालते हैं बाहर। अब देखिए धूप आ चुकी है, एकदम हालत ख़राब हो गई है। तो कुछ इस तरीके की हमारी कार है। लुक आप देखिए और आप कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको इसका लुक कैसा लग रहा है। देखिए एकदम कमाल का, एकदम मतलब देखने में बहुत ही तगड़ी हमारी ये कार लग रही है, बहुत ही सही लग रही है देखने में। और यहाँ पर देखिए पुलिस पुलिस लिखा हुआ है, लेकिन हिंदी में पुलिस ही कहा जाता है। और यहाँ पर इसका जो बत्ती लगी होती है नीली और लाल बत्ती यहाँ पर लगाई गई है। और यहाँ पर इंडिकेटर तो नहीं लगाएंगे सस्ती कार में, सस्ती तो नहीं दिए हैं चार सौ की, इंडिकेटर रहना चाहिए था। यहाँ पर देखिए स्टिकर दो चपका दिए हैं, चिपका दिए हैं। यहाँ पर पीछे पुलिस इंग्लिश में। बस यही हमारी कार है। तो हम बात करते हैं इस कार की बिल्ड क्वालिटी की। तो बिल्ड क्वालिटी की अगर हम बात करें तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ख़राब है, बहुत ही बकवास। आपको खुद ही अंदाज़ा लग रहा हो किस तरीके की बिल्ड क्वालिटी, एकदम खोखली जैसे रहती है, एकदम पतली प्लास्टिक लगी है और कड़ी वाली, बहुत ही एकदम झंडू क्वालिटी है, एकदम बेकार है। क्वालिटी के मामले में एकदम ज़ीरो है, अच्छी क्वालिटी नहीं है। और टायर की क्वालिटी की बात करें तो टायर भी आपको रबड़ के देखने को नहीं मिलेंगे, प्लास्टिक के हैं, मतलब ग्रिप अच्छी नहीं मिलने वाली है। और नीचे वाला हिस्सा भी, इसकी भी बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छी नहीं लगी। तो चलिए यहाँ पर हम एक चीज़ और बता दें, यहाँ पर इसका ऑन ऑफ का बटन, यहाँ पर ऑन ऑफ कुछ नहीं लिखा, ये पता चलेगा कैसे होगा उससे। अब बता दें रिमोट की, रिमोट की क्वालिटी आपको ठीक नहीं देखने को मिलेगी। चार सौ रुपये में अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए था। लेफ्ट राइट भी उम्मीद करते हैं, लेकिन नहीं दिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन क्वालिटी थोड़ी सी और अच्छी देनी चाहिए थी, लेकिन नहीं दिए, अब क्या किया जाए। तो चलिए इसमें हम बैटरी लगा देते हैं जल्दी से। यहाँ पर देखिए एक स्क्रू लगा हुआ है, इसको हम जल्दी से खोलते हैं। यहीं पर तीन बैटरी हमें लगानी पड़ेगी।
तो हमारी बैटरी लग चुकी है। यहाँ पर देखिए, इसको ऑन ऑफ करेंगे पता चलेगा अभी। तो इसमें भी हम अपनी बैटरी लगा देते हैं यहाँ पर। तो कुछ इस तरीके से हमारी यह कार चलेगी। स्पीड तो मुझे नहीं लग रहा है कि इसमें मिलने वाली है, खुद ही देखिए एकदम डुगडुग है जैसे बैलगाड़ी है उस तरीके की। तो चलिए इसको हम रोड पर लेकर चलते हैं, वहाँ पर आपको दिखाते हैं किस तरीके से हमारी कार चलती है, स्पीड कैसी आपको इसमें मिलने वाली है। तो हम रोड पर आ चुके हैं, तो इसकी स्पीड आप लोग देख सकते हैं। स्पीड आपको इसमें बहुत ही ख़ास देखने को नहीं मिलेगी, तो समझ लीजिए इसकी स्पीड आपको बहुत ही स्लो देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखिए, और रिमोट कंट्रोल जैसा मैंने आपसे बताया कि इसमें लेफ़्ट राइट नहीं मिलेगा, तो यही इसका हाल होगा, चलते चलते जाएगी और कहीं पर जाकर रुक जाएगी या गड्ढे उड्ढे में गिर जाएगी, मतलब ऐसा होने वाला है इसके साथ। देखिए इसको हम आगे बढ़ा रहे हैं, मतलब इसमें अब कोई कंट्रोल नहीं, बस केवल सीधे जाएगी, आगे जो कुछ भी आता है वहाँ पर ये हमारी कार जो है लड़ जाएगी, भिड़ जाएगी, ऐसा होगा। यहाँ पर देखिए फिर नीचे उतर गई, फिर इसको हम इधर उठा के यहाँ पर रखते हैं, एक बार और चलाते हैं, तो कुछ ऐसी हमारी कार जो है चलेगी। फिर देखिए यहाँ पर गिर गई, इसमें लेफ़्ट राइट वाला तो है नहीं, मतलब जहाँ भी जा रही है बस जाने दीजिए इसको। इस कार का लुक तो बहुत ही तगड़ा है, देखने में आप देखिए बहुत ही तगड़ा लुक है, लेकिन चलने में बहुत ही कमज़ोर है। अब देखिए हम यहाँ पर आ चुके हैं, इसको अब हम देखिए इधर ढलान है तो इसकी स्पीड अब मुझे लगता है बढ़ने वाली है। यहाँ से अब देखिए ढलान आ चुकी है, तो इसकी स्पीड आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही तेज़ हो चुकी है। और फिर से देखिए हमारी कार अटक चुकी है यहाँ पर, इसको यहाँ से उठा के इधर रखते हैं। अगर इसमें हमारी कार में अगर लेफ़्ट राइट होता तो कार हमारी ठीक ठाक सी रहती, लेकिन कार मुझे सही नहीं लगी है। तो चलिए सबको हम शाउट आउट दे देते हैं जि, जिन लोगों ने हमारे पिछले वीडियो पर कमेंट किया था। तो पहला नाम आ जाता है प्रवेश विश्वकर्मा का, और दूसरा नाम है फैक्ट्स वॉलेट, और तीसरा नाम है वाले गेम्स, और चौथा नाम है सियाम टॉय रिव्यूज़, और पांचवा नाम है नहर सिंह, और छठवां नाम है मनराज गुज्जर। तो आप लोगों का बहुत बहुत thank you, आपने पिछले वीडियो पर हमारे कमेंट किया था। तो दोस्तों आप लोगों का एक सवाल होगा कि इस कार को आपको ख़रीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। मैं तो कहूँगा कि जिस हिसाब से ये लोग प्राइस लिए हैं उस हिसाब से बहुत ही बेकार है। चार सौ रुपये की हमारी कार एकदम बिल्ड क्वालिटी एकदम बेकार है, और स्पीड भी आपको इसमें बहुत ही ख़ास नहीं मिलने वाली है, और इसका लेफ़्ट राइट भी आपको नहीं मिलेगा। चार सौ रुपये में देना चाहिए था, अगर नहीं दिए तो कम से कम बिल्ड क्वालिटी इसकी अच्छी बना देते, बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी नहीं बनाए हैं। मुझे तो ये कार अच्छी नहीं लगी। चार सौ रुपये मुझे लगता है आपका बर्बाद हो जाएगा, इससे बड़े कोई और दूसरी सी कार आप ले लीजिएगा। बस आज के वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मैं आपके लिए ऐसे ही टॉय वाले वीडियोस लाता रहूँगा। मिलते हैं बस नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।